Ghanta g channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए।
नमस्कार doston, स्वागत है हमारे YouTube channel Ghanta g में। doston aaj ke video में हम बात करने वाले हैं IDBI mpassbook के बारे में। जी हाँ, IDBI mpassbook जिसका मतलब होता है मोबाइल पासबुक। जी हाँ doston, अपने मोबाइल से ही अपना बैंक का बैलेंस चेक कर सकेंगे, जिस प्रकार आप सेम आपके पासबुक में जैसे होता है और लाइव अपडेट होते रहता है इसमें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं कि किस प्रकार अपने मोबाइल से mpassbook use करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। doston सबसे पहले अपने मोबाइल में आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद इसमें सर्च करना है IDBI mpassbook। जी हाँ, IDBI mpassbook लिख के उसको सर्च कर दीजिए। सर्च करने के बाद देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा आपको। तो देखिए हमारा इसमें ओपन बता रहा है क्योंकि हम पहले इसको download कर चुके हैं, तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। आप download करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो doston देखिए ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे लैंग्वेज बोल रहा है इंग्लिश, तो इस पर प्रोसीड कर देते हैं क्योंकि हमको इस इंग्लिश में रखना है। उसके बाद देखिए इस यहाँ पे मांग रहा है मोबाइल नंबर और कस्टमर आईडी। तो देखिए यहाँ पे कस्टमर आईडी और मोबाइल नंबर मांग रहा है। तो यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर और कस्टमर आईडी आपके पासबुक पे होता है, तो उसको डाल दीजिएगा। doston ये वाला मोबाइल में जो है आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर इसमें रहना चाहिए। देखिए यहाँ पे इसको हम प्रोसीड प्रोसीड यहाँ पे डाल लेते हैं अपना, जैसे कि आपका कस्टमर आईडी अपना डाल लेते हैं और अपना मोबाइल नंबर डाल लेते हैं। उसके बाद I accept term and condition पे डाल के उसके बाद प्रोसीड कर देंगे। तो दोस्तों देखिए हम अपना डाल रहे हैं अपना कस्टमर आईडी और मोबाइल नंबर। तो देखिए हम अपना डाल रहे हैं, अपना मोबाइल नंबर भी डाल दीजिएगा रजिस्टर वाला। उसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए हम अपना डाल रहे हैं। डालने के बाद देखिए यहाँ पे I accept the term and condition लिख रहा है, तो यहाँ पे हम accept the term and condition पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे प्रोसीड दे रहा है, तो प्रोसीड पे भी क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ये ओपन हो रहा है। ओपन देखिए यहाँ पे अब ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पे भेज देगा। रजिस्टर जो मोबाइल नंबर होगा उस पे ओटीपी चला जाएगा। और यहाँ पे तीन मिनट का समय देता है ओटीपी जाने के लिए। उस तीन मिनट में आपको ओटीपी आता है तो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। देखिए हमारा ओटीपी आ गया हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। तो हम इसको ओटीपी अपना डालते हैं और इसको ओपन करते हैं। तो ओटीपी डाल के कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ बोल रहा है कि फोर डिजिट पिन अपना डालना है आपका, यानी पासवर्ड, स्क्रीन पासवर्ड। तो देखिए यहाँ अपना डाल लेते हैं फोर डिजिट का, कोई भी आप डाल सकते हैं रैंडम नंबर। तो हम डाल ले रहे हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे ओपन करते हैं। देखिए आप जैसे ही आपको इसको डालिएगा पिन आपका ओपन हो जाएगा। तो ओपन होने के बाद देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाता है। थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है।
देखिए ये ओपन हो रहा है, ये हमारा ओपन थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है, ये हो जाएगा, तुरंत हो जाता है। फर्स्ट बार है इसलिए ओपन होने में थोड़ा सा लोडिंग लेता है। तो देखिए ये हमारा ओपन हो गया, यहाँ पे हमारा पैसा बैलेंस भी दिखा रहा है और यहाँ पे हमारा नाम वगैरह सब कुछ लिख के आ गया। यहाँ पे कब एंट्री हुआ है और कब डिपॉजिट हुआ है यहाँ पे सब दिखाएगा, क्रेडिट और डिपॉजिट सारा दिखाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार हम अपना मोबाइल का mpassbook use करते हैं। दोस्तों यहाँ से आप download भी कर सकते हैं, अपना अपडेट भी निकाल सकते हैं, यहाँ पे download कर ले कर सकते हैं। दोस्तों इसी प्रकार हम अपना चेक करते हैं। इस video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट।